एक इंपॉर्टेंट बात मैं कहना चाहूँगा, जैसे काफ़ी लोग toxic relationships के ऊपर बात करते हैं और वो ये कहते रहते हैं कि देखो लोग toxic हैं, हमें समझते नहीं हैं कोई, और लोग toxic होते हैं, ये सब बातें करते हैं। तो मैं एक बात कहना चाहूँगा, बड़ी छोटी सी बात है, और वो ये है कि जिस व्यक्ति को आप toxic समझते हैं वो आपके लिए toxic है, लेकिन किसी और व्यक्ति के लिए बहुत अच्छा इंसान है। आप खुद को बहुत अच्छा समझते होंगे, आपको भी कोई toxic समझता होगा। ये दुनिया ऐसी है, बेसिकली हम किसी को भी toxic बोल देते हैं। कोई toxic नहीं होता और कोई अच्छा नहीं होता, सब में सारे रंग होते हैं, सब सारे ही, सब में साधुत्व भी है, साधुत्व मतलब एक अच्छा व्यक्ति भी है और क्रूर व्यक्ति भी है। हम में अच्छे बुरे सारे गुण हैं। कोई हम हम ना जैसे लोग क्या करते हैं, शक्ल देख के अंदाज़ा लगाते हैं, अरे तो मासूम सा चेहरा है, ये जैसे कोई लड़की है तो मासूम है, इस पर हम विश्वास कर सकते हैं। या कुछ लड़कियों के शक्लें होती हैं या लड़कों के शक्लें होती हैं, बड़े रफ एंड टफ होते हैं, तो देखने से ही विलन लगते हैं कि ये तो विलन होगा भाई, इस पर विश्वास नहीं करना। यहाँ पे आप धोखा खा जाते हो। कई लोगों की आवाज़ बड़ी सख्त होती है, लहजा बड़ा सख्त होता है, हमें ये लगता है कि ये तो बड़ा सख्त आदमी है, इससे दूर रहो। मैंने बड़ा देखा है लोगों को कि ये सब सिर्फ धोखा देते हैं और कुछ नहीं है। सख्त से सख्त लोगों को मैंने रोता हुआ देखा है, बहुत नर्म दिल होता है, और नरम लोग और मासूम लोगों को बहुत गंदे स्तर पे जाके धोखा देते हुए देखा मैंने। मीठी मीठी बातें करने वाले बहुत इतनी गंदी चोट मार के जाते हैं कि आप कल्पना नहीं कर सकते कि यार ऐसा भी कर सकते हैं लोग। इसलिए कभी भी किसी भी व्यक्ति को समझने में, विश्वास करने में टाइम लेना चाहिए, बहुत जल्दी विश्वास नहीं करना चाहिए। कभी भी उसकी बातों से, उसके शक्ल से बिल्कुल अंदाज़ा मत लगाओ। अगर आपने देखा होगा जैसे टेररिस्ट होते हैं ना, तो ये जो टेररिस्ट होते हैं जब ये पकड़े जाते हैं तो जैसे ये न्यूज़ चैनल्स पे आपने देखे होंगे टेररिस्ट की तस्वीरें, तो दिखने में कितने मासूम लगते हैं, कितने शरीफ घरों के लगते हैं, कितने जैसे इन्हें कुछ पता ही नहीं है। लेकिन उन लोगों ने कितना कितना कुछ बुरा किया होता है, कितनी कितना कितना ही गैर कानूनी काम किए होते हैं, कितने लोगों को नुकसान किया होता है। औरतें भी होती हैं, आदमी हो चाहे औरत हो, मास औरतों में टेररिस्ट तो औरतें भी होती हैं, ऐसी बात तो नहीं है। उनकी संख्या कम या ज़्यादा हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कभी किसी टेरर ऑर्गेनाइजेशन में किसी औरत की सदस्यता नहीं पाई गई हो। तो चाहे आदमियों को फंसाना हो, जैसे कई होते हैं सरकारी नौकरियों पर लोग काम कर रहे होते हैं जिसको, और वो अपने प्रेम जाल में फंसा के उससे सारी इन्फॉर्मेशन ले ले लेती हैं और फिर अपनी ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन में दे देती हैं, और फिर आगे वो देश को या दुनिया की किसी भी संस्था को कमज़ोर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो मासूम चेहरे के ऊपर मत जाओ कभी, किसी की शक्ल से मासूमियत मत जांचो, किसी की शक्ल देखकर प्यार मत करो किसी को भी।
उसके गुण देखने चाहिए। गुण देखने में वक्त लगता है, लेकिन लोग बहुत जल्दी शक्लों से ही अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये शक्ल अच्छी है तो ठीक है, बस मासूम चेहरा है तो लुटने को तैयार हो जाते हैं। कभी भी जीवन साथी की तलाश अगर तुम करते हो तो शक्ल देख के कभी मत करना, क्योंकि शक्ल तो पाँच सात साल बाद बिल्कुल बदल ही जाएगी, क्योंकि सबकी शक्लें दस पंद्रह साल बाद बदल जाती हैं। दस पंद्रह साल आप खुद की शक्ल देख लो, पंद्रह साल के जब थे तब कैसे दिखते थे, तीस साल के हो गए तब कैसे दिखते हो, या अगर पच्चीस साल के हो तो कब कैसे दिखते हो। दस दस साल बाद शक्लें, दस पंद्रह साल बाद शक्ल पूरी पूरी बदल जाती है। तो शक्लों को पे मत जाना चाहिए, लेकिन व्यवहार बदलता नहीं है किसी का। व्यवहार किसी का नीच है, घटिया है, वो सारी ज़िंदगी घटिया रहेगा अगर वो अपने व्यवहार पे काम नहीं करता है। ये पक्की जांची परखी बात है। इसलिए ज़िंदगी में कभी भी किसी की शक्ल देखकर उसे शादी करने का मन मत बना लेना। ना ही अगर किसी के साथ व्यापार करना चाहते हो, बिजनेस करना चाहते हो, शक्ल मत देखो, उसका उसका व्यवहार देखो। व्यवहार, क्योंकि व्यवहार है subconscious mind. Subconscious mind वो व्यवहार तुम्हारे साथ ही अच्छा करेगा, अगर अच्छा आदमी है तो सबके साथ अच्छा करेगा वो। वो तुम्हारे साथ भी अच्छा करेगा, वो गरीब आदमी किसी गैर अजनबी इंसान को मिलेगा उसके साथ भी अच्छा करेगा, मतलब कोई गैर है, अजनबी व्यक्ति है, उसके साथ भी अच्छा करेगा, उसकी भी मदद करेगा। जो अच्छा आदमी है वो सबके साथ अच्छा रहेगा, वो किसी को धोखा नहीं दे सकता, क्योंकि ये उसके संस्कार हैं। और जो नीच है वो कभी किसी का सगा नहीं हो सकता। वो अपने भाई बहन को भी साथ नहीं देगा, वो अपनी पत्नी को भी धोखा देगा, वो पति को भी धोखा देगी, वो बच्चों तक को भी धोखा देगी देगा जो भी व्यक्ति है, क्योंकि ये संस्कार होते हैं, ये आदत होती है, ये माइंड प्रोसेस, माइंड मेंटालिटी होती है, थॉट प्रोसेस होता है। अच्छा आदमी सबके लिए अच्छा है और बुरा आदमी सबके लिए बुरा, अपने घर परिवार के लिए भी बुरा है। इसलिए कोई अगर आपके साथ अच्छा है तो हो सकता है उसको आपसे कोई मतलब हो। आपको उसका व्यवहार तब देखना है, उस व्यक्ति के साथ देखना है जिससे उसको कोई काम नहीं पड़ता, क्योंकि जिस दिन उस व्यक्ति का आपके साथ काम खत्म हो गया तो आपके साथ भी वो वैसा ही व्यवहार करेगा जैसे उसके साथ करता जिससे काम नहीं पड़ता। जैसे कई लोग आपने देखे होंगे ना, जैसे आप कहीं खाना खाने पीने जाते हैं तो वहाँ पे आते हैं कुछ लोग ऑर्डर लेने के लिए, तो कुछ लोग बड़ी बदतमीजी के साथ बात करते हैं उनके साथ, उनको दिखाते हैं कि तुम गरीब हो और अपने आप को स्पेशल दिखाते हैं। जैसे कुछ बिगड़े हुए रईस ज़्यादा होते हैं, उनको ऐसा लगता है कि बस उनके पास बहुत पैसा है और बस वही इंसान है, बाकी तो किसी की औकात ही कुछ नहीं है। जैसे आपने बड़ी सारी देखे होंगे सिक्योरिटी गार्ड्स के साथ लोग बदतमीजी करते हैं और अपने आप को दिखाते हैं पता नहीं कितने सुपर स्पेशल हैं कुछ लोग। तो ये ऐसे जो लोग होते हैं, ऐसे लोग आपके साथ चाहे बड़े विनम्रता और मीठे तरीके से बात करें, लेकिन ये समझ लेना कि ये असली स्वभाव नहीं है इनका। जिस दिन इनका काम आपसे ख़त्म हो गया तो आपके साथ भी ये वैसे ही व्यवहार करेंगे जैसे सड़क पे चलते हुए किसी गरीब आदमी के साथ करते हैं, क्योंकि अंदर जो है ना असली व्यवहार इनका कड़वा और घटिया ही है। और ऐसे लोग सिर्फ बाहर अजनबियों तक सीमित नहीं रहते हैं, ऐसे ऐसे लोग अपने घर परिवार में भी गंदगी करते हैं, रिश्तों में भी कड़वाहट, जैसे किसी की भाई है तो उसकी वाइफ है, मतलब भाई है, बहन है, उसका जो भी लाइफ पार्टनर है उसके साथ भी गेम्स खेलेंगे, प्रॉपर्टी के चक्कर में काम उलझा लेंगे अपना सारा, लोगों को उलझा लेंगे अपने जाल में। और इनके साथ होती तो बहुत बुरी है, क्योंकि कर्म सामने आते हैं, व्यक्ति का अच्छा करो बुरा करो आएगा सब सामने।
लेकिन खुद को भी तो हमें बचाना चाहिए ना ऐसे लोगों के साथ। बस यही समझना है आपको कि जो आदमी असल में कोई अच्छा बुरा नहीं होता, कोई toxic नॉन toxic नहीं होता, ये हमारे विचार है, हमारा थॉट प्रोसेस है, हमारी ज़िंदगी को लेकर एक अंडरस्टैंडिंग है। अगर हमारी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाती है, हमारे थॉट प्रोसेस अच्छे हो जाते हैं, हम ये समझ लेते हैं कि जो कर्म होता है हमारा, ये भाग्य बनेगा। हम लोगों को धोखा दे सकते हैं पर किस्मत को धोखा नहीं दे सकते। वही हम कर्मों को धोखा नहीं दे सकते, कर्म ने आगे जाके किस्मत बनना है। अगर हम ये चीज़ें जो है ना ये समझ जाएँ तो कोई हमारे साथ कितना ही बुरा करे, हम बुरा नहीं करेंगे किसी का, क्योंकि हमारी जो कर्म है वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। दूसरा हमें गाली देता है, बदतमीजी करता है, मार पिटाई करता है, वो दूसरे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो उसके संस्कार है। और ये संस्कार ये आगे चल के कर्म बनते हैं, कर्म ही आगे चल के भाग्य बनता है। फिर लोग करते हैं कि लोग, और ये जन्मों तक पीछा नहीं छोड़ते हैं कर्म। इसलिए अगर कोई आपके साथ कोई कितना मर्जी बुरा करता है, व्यवहार करता है, तो ये उसके कर्म है, आप इसको पर्सनली मत लो। आ, वो आप जो क्या करते हो वो आपके कर्म है। आपको जो भी आपकी किस्मत बनेगी वो आपके कर्मों के हिसाब से बनेगी। इसलिए कोई toxic है, नॉन toxic है, मैटर ही नहीं करता। अपना व्यवहार सही रखो, अपने में आपकी तरफ से गलती नहीं होनी चाहिए, दूसरा जितनी मर्जी गलती करता करने तो वो उसकी उसकी किस्मत बनेगी। बस कुल मिला के यही है कि toxic नॉन toxic के ऊपर लोग इतनी बातें करते हैं, लेकिन ये नहीं कोई कहता कि हम में भी तो कुछ गलती होगी ना, हम भी तो toxic होंगे थोड़ा बहुत, ऐसी बात तो है नहीं। तो चलो हम अपनी तरफ की toxicity को ठीक कर लेते हैं, क्योंकि हम अपनी toxicity को ही ठीक कर सकते हैं ना, लोगों की toxicity को तो नहीं चेंज कर सकते। पर मैंने देखा एक्सपीरियंस में, जब हम खुद अपनी तरफ की toxicity को कंट्रोल कर लेते हैं तो दूसरे के व्यवहार में बदलाव सौ परसेंट आता ही आता है, चाहे थोड़ा आए चाहे ज़्यादा आए, पर आता ज़रूर है। दूसरे को दिखता है कि यार मैं इसके साथ लड़ाई झगड़ा करता हूँ, लेकिन ये उस, उस तरीके से जहरीला toxic रिस्पॉन्स नहीं आता है, पोलाइटनेस ही आती है, कंपैशन आता है। तो फिर लोग थोड़ा सा ना सोचते हैं कि यार चलो ठीक है कोई नहीं, मतलब उनकी भी toxicity लेवल्स डाउन हो जाते हैं। बेसिकली toxic कुछ नहीं होता है, ये इमेच्योरिटी होती है। कोई नहीं अपने दिल से चाहता कि लोगों के साथ toxic व्यवहार करे, बस इमेच्योरिटी होती है, अपने आप से ही फ्रस्ट्रेशंस होती हैं। ये जिन लोगों की मैंने बात करी कि जो लोग घटिया किस्म के होते हैं, असल में घटिया नहीं होता, इनके चाइल्डहुड घटिया होता है, इनकी पेरेंटिंग घटिया होती है, इनकी मार्गदर्शन इनको किसी ने सही तरीके से दिया नहीं होता, इनका जो बचपन बहुत कड़वा बीता होता है। सही लोग अगर मिल जाते, सही मार्गदर्शन, सही guidance, तो toxicity की तो कहीं से कुछ सवाल ही नहीं उठता। इसलिए toxicity बेसिकली बैड पेरेंटिंग का ही नतीजा होता है। इसलिए हमें किसी को लेबल नहीं करना चाहिए कि toxic है कोई क्या है। किसी का बचपन बहुत संघर्ष में बीता होता है तो बस उसको ऐसा लगता है कि सारी दुनिया खुश है, मैं ही दुखी हूँ, मुझे किसी के साथ, ये जो मैंने टेररिस्ट की बात की, मैंने किसी के साथ अच्छा नहीं करना, ये जो टेररिस्ट की बात की, इनका भी अगर देखा जाए तो बचपन संघर्ष में गुजरता है। इनके दिल और दिमाग में बहुत नफरत आसानी से बिठानी आसान रहती है लोगों के प्रति, क्योंकि इन्होंने ज़िंदगी में काफ़ी संघर्ष देखा होता है। तो मैं तो ये कहता हूँ कि चाहे कोई भी, जैसे महापुरुष कहते हैं कि पाप से घृणा करो, पापी से नहीं, मतलब गलत काम से आप नफरत करो, व्यक्ति से ना करो, क्योंकि व्यक्ति, व्यक्ति के विचार बदल के व्यक्ति बदल जाएगा। सारा खेल विचारों का, और विचार आप प्यार से बदल सकते हो, मार पिटाई से नहीं बदल सकते, गाली गलौज से नहीं बदल सकते।
इसलिए मैं यही कहूँगा कि toxic जो है ना, ये शब्द ही गलत है। toxic कुछ नहीं होता है, ये सिर्फ हमारी भावनाएँ होती हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं जानबूझ के दूसरे को लूटना चाहते हैं, वो बैड पेरेंटिंग ही है, वो इमेच्योरिटी ही कही जाएगी और वो सब उनका भाग्य बन जाएगा। और फिर भाग्य उनको जब उनकी दशा अंतर्दशा आएगी तो वो सब उनका बुरा वक्त सामने आ जाएगा। इसलिए अपनी तरफ से किसी का बुरा नहीं करना चाहिए। Thank you.